हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? गाइस, मैंने बहुत टाइम से स्टोरी नहीं डाली थी और आप सबके बहुत सारे मैसेज भी आए थे इंस्टाग्राम पे और ईमेल भी आए थे और आप सबने बहुत सारी स्टोरीज मुझे भेजी हैं। तो मैं पूरी कोशिश करूँगी कि एक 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 करके आप सबकी सारी स्टोरीज़ यूट्यूब पे अपलोड कर दूँ और सबके साथ शेयर करूँ। और thank you so much guys कि आप सबने मुझे इतनी सारी स्टोरीज़ भेजी। ऐसे ही आप सब स्टोरी भेजते रहिएगा और हम उस पर वीडियो बनाते रहेंगे। और thank you so much guys मुझे सपोर्ट करने के लिए। गाइस आज की स्टोरी रेहान की है। गाइस रेहान की खतना स्टोरी के साथ साथ हम आपको रोहित की रैगिंग स्टोरी भी सुनाएंगे। तो दोनों स्टोरी स्टार्ट करने से पहले अपने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और गाइज़ एक इम्पॉर्टेंट बात, आप सब हमेशा कमेंट में पूछते हैं कि इंस्टाग्राम और ईमेल ईमेल पूछते हैं आप सब, तो मैं यूट्यूब चैनल के अबाउट में मैंने इंस्टाग्राम का लिंक और अपना ईमेल ऐड किया हुआ है, तो आप वहाँ से जाके आप मुझे ईमेल कर सकते हैं और इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए स्टोरी स्टार्ट करते हैं। ये कहानी है रेहान की। रेहान की उम्र अभी 24 साल है। आज से ठीक 10 साल पहले रेहान की मुसलमानी हुई थी, यानी जब रेहान 14 साल का था तब। रेहान के यहाँ नॉर्मली लड़कों का सुन्नत 10 से 12 साल में हो जाता था, पर रेहान की उम्र ज़्यादा हो गई थी। रेहान का खतना 11 साल की उम्र तक हो जाना था, लेकिन जब भी गर्मी का दिन आता रेहान की नुन्नू में इन्फेक्शन हो जाता था। उस इन्फेक्शन को एक्जिमा बोलते हैं, जिसमें खुजला खुजला के रेहान की नुन्नू में सूजन हो जाती थी, जलन हो जाती थी, जिसकी वजह से खतना हो नहीं पाता था। फिर जब रेहान 12 साल का हुआ तो सेम प्रॉब्लम हुआ और तो और सीरियस बुखार हो गया। फिर जब वो 13 साल की उम्र में रेहान के दादा का इंतकाल हो गया गर्मियों की छुट्टी में, जिसकी वजह से मुसलमानी नहीं हो पाई। फिर फाइनली 14 की उम्र में रेहान का खतना हुआ। आगे की कहानी सुनाने से पहले आप सबको बता दूं, जब रेहान 12 साल का हो रहा था तो उसे एक एडल्ट एडल्टहुड महसूस हो रहा था और रेहान अपनी नुन्नू की चमड़ी उल्टा कर देता था और खुद ही खुद से ही खेलता था। इनफैक्ट रेहान के घर के पीछे बाड़ी थी जहां सिर्फ पेड़ और पेड़ और बांस के पेड़, नारियल के पेड़ थे। वहां जाकर रेहान और साथ के बच्चे खतना खतना खेलते थे। उस टाइम रेहान 12 साल का था।
और हूर अप्पी चौदह साल की, फरजाना बारह साल और हाकिम ग्यारह साल का था। रेहान ही एक ऐसा था जिसका खतना नहीं हुआ था। हाकिम की हो गई थी, इसीलिए अपने दोस्तों से खतना कराने, कराना रेहान को रियल लगता था। रेहान को फरजाना और हाकिम रे, रेहान की टांग को हाथ के नीचे से लेकर पकड़ लेते थे और हूर अपी हजाम बनकर बोलती थी, रेहान, ऊपर देख चिड़िया उड़ गई। फिर रेहान जैसे ही ऊपर देखता तो वो चमड़ी पकड़, पकड़ती और चमड़ी को उल्टा कर देती थी और रेहान का खतना हो जाता था। रेहान ने गांव, अपने गांव में इतना खतना देख लिया था कि उसे हमेशा डर लगा रहता था कि पता नहीं कब उसका नंबर आ जाए। फिर जब रेहान चौदह साल का हुआ, उस टाइम तो क्लास सेवेंथ में था और गर्मियों की छुट्टी में गांव आया था मुसलमानी करवाने। गांव के सभी लोग यही जानते थे कि रेहान का खतना हो चुका है, लेकिन जब उन्हें पूरी बात पता चली सब बड़े हैरान हुए। रेहान के यहाँ मुसलमानी के पहले पहले दिन मजलिस होती है, हल्दी मेहंदी उसी दिन लगता है और जैसे शादी में होता है कि कोई बड़ी भाभी मेहंदी पीसेंगी, उसी तरह रेहान की मुसलमानी में भी रहीमा भाभी ने पत्ते तोड़ के मेहंदी पीसा, खुद लगाई अपने हाथों में और हल्दी भी पीसा। फिर जब रेहाना भाभी सॉरी फिर जब रहीमा भाभी रेहान को लगाने आई, क्योंकि रेहान बड़ा था, सबके सामने नहीं लगा सकती थी, इसीलिए भाभी रेहान को ट्यूबवेल को ले गए, ट्यूबवेल ट्यूबवेल को ले गई। रेहान कहते हैं ट्यूबवेल एक तरह का बाथरूम होता था उस टाइम, ऊपर से आसमान दिखता था और टिन का एक दरवाज़ा होता था। फिर रेहान को भाभी का लाल हाथ देखकर बहुत सेक्सी लगा और जब भाभी ने रेहान को लुंगी उतारने और हल्दी लगाने को बोला तो रेहान को बहुत शर्म आई। उसके बाद भाभी ने रेहान के दोनों हाथों में मेहंदी लगा दी। फिर बॉडी में जब हल्दी लगाई तो उसकी नुनू अकड़ गई, पर भाभी देखकर कुछ नहीं बोली। फिर शाम हुई तो रेहान नहा अपने नहाने गया। फिर दूसरे दिन सुबह हजाम आता है। हजाम शेरवानी पगड़ी पहने हुए था। फिर रेहान अम्बेसडर कार में बैठकर मज़ार के पास गया सलाम करने के लिए। और जब रेहान मज़ार जा रहा था तब गांव के बहुत से बच्चे गाड़ी के पीछे पीछे दौड़ रहे थे। बच्चों को गाड़ी के पीछे दौड़ते हुए देखकर रेहान को बहुत शर्म आ रही थी और वो यही सोच रहा था कि मैं ही रह गया था इतना लेट, इन सब का हो गया है। फिर मज़ार पर सलाम करने के बाद रेहान घर आता है। घर आते ही रेहान का कपड़ा निकालकर गमछा पहना दिया गया। गमछा को देखकर रेहान की हार्ट बीट बढ़ती जा रही थी और उससे ज़्यादा शर्म खाया जा रहा था कि बाहर इतने सारे लोगों के सामने जाना है। उतने में अचानक से रहीमा भाभी आई।
और रेहान को वैसे ही पीछे से उठाकर सीधा आँगन में हजाम के पास बैठा दिया और हजाम अपना सामान सेट कर रहा था। फिर हजाम ने रेहान की नुनू चेक की और सब लोग बूढ़े, बच्चे, औरतें देख रहे थे खड़े होके। फिर हजाम ने इशारा किया कि कोई रेहान को पकड़ ले तो एक अंकल रेहान को पीछे से पकड़े पकड़े। रेहान के दोनों हाथ, हाथों को टांग के नीचे से लाकर हजाम हजाम ने पकड़ा दिया उस अंकल को और टांग दोनों तरफ़ फैला दिया। उस पोजीशन में बैठकर रेहान को बहुत शर्म आ रही थी। रेहान को और ज़्यादा शर्म तब आई जब भाभी ने पीछे से उसका सर पकड़ा। फिर हजाम ने नुन्नू पर कुछ लगाया। उतने में रेहान की नज़र केले के पेड़ के ऊपर अस्तरे पर पड़ी और रेहान घबरा गया। हार्ट बीट ज़ोर ज़ोर से चल रही थी। फिर हजाम ने लकड़ी का तीली डाला, चमड़ी नापा और चिमटा लगा दिया। रेहान दर्द से चीख उठा और हाथ हिलाने लगा। तो हजाम ने ज़ोर से पकड़ने को बोला और भाभी ने रेहान का सर ऊपर की तरफ़ कर दिया। फिर हजाम ने चिमटा लगाया और बोला, कलमा पढ़ो और ऊपर चिड़िया देखो। इतने में रेहान की चीख निकल पड़ी। रेहान ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के रोया, अब्बा मर गया, बचाओ। ये सुनकर सब लोग हंस रहे थे। फिर रेहान को उठाकर बिस्तर पर लेटा दिया गया। बस इस तरह से हुआ चौदह साल की एज में रेहान का खतना, यानी मुसलमानी। आप सब कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको रेहान की स्टोरी कैसी लगी और आप सबके पास भी अगर कोई भी स्टोरी हो तो आप हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, ईमेल कीजिएगा या फिर इंस्टाग्राम पे शेयर कीजिएगा हमारे साथ। चलिए अब आपको सुनाते हैं दूसरी स्टोरी, रोहित की पैंटी रैगिंग स्टोरी। हमने इसको यही नाम दिया है, पैंटी रैगिंग स्टोरी। ये कहानी है रोहित की। रोहित जब फ़र्स्ट ईयर कॉलेज में था तो उसने सीनियर्स लड़कियों के सामने हवाबाजी की और फ्लैक्स और फ्लैक्स welcome किया। रोहित को नहीं पता था कि वो लड़कियाँ स्ट्रांग होंगी। फिर जब रोहित स्पोर्ट्स खेल के वापस आया तो सात लड़कियों ने ग्राउंड में घेर लिया। सातों लड़कियों को देखकर रोहित डर गया। रिया जो कॉलेज की प्रेसिडेंट थी, रिया ने रोहित के शॉर्ट्स को नीचे नीचे किया, सॉरी खींच लिया और और फोर्सफुली शर्ट भी उतर उतरवाया और सब लड़कियों ने रोहित को सिर्फ़ अंडरवियर में खड़ा कर दिया। रोहित बेचारे को बहुत शर्माई, पर क्या कर सकता था। फिर आफरीन ने बोला कि देख अपने आप को, एक लड़का सिर्फ़ अपनी चड्ढी में हम सेक्सी लड़कियों के बीच खड़ा है। फिर रोहित ने रोना शुरू कर दिया और सारी लड़कियाँ उसे देखकर खूब हंस रही थी। फिर सोनाली ने रोहित की अंडरवेयर भी उतार दी थी। और जब रोहित ने मना किया तो दो लड़कियों ने रोहित के हाथ पकड़ लिए और उसके अंडरवेयर भी निकाल दी और रोहित के सारे कपड़े प्लास्टिक में डाल के उन लोगों ने अपने हॉस्टल भिजवा दिया। रोहित को नंगा देख सारी लड़कियाँ हंसने लगी और रिया ने रोहित की छोटी सी लुल्ली को इशारा करते हुए कहा, आजकल के लड़के अंडरवेयर में नहीं, पैंटी में फिट आते हैं। तो एक लड़की के पास एक्स्ट्रा कपड़े थे तो उसने रोहित को पैंटी पहनने के लिए फोर्स किया। बेचारा कर भी क्या सकता था और उसे पैंटी पहनना पड़ा। फिर जब रोहित ने पैंटी पहना तो सब लड़कियों ने उससे कहा कि अब से पैंटी ही पहनना पहनना है, वरना तुम्हारे साथ बहुत बुरा होगा। बेचारे रोहित ने एग्री कर लिया कि वो अब से पैंटी ही पहनेगा। उसके बाद इवनिंग में चार बजे कॉलेज ख़त्म होने के टाइम, होने का टाइम था और सब लड़कियों ने रोहित को गर्ल्स हॉस्टल के बाहर पैंटी में खड़ा कर दिया था और घुटने पर झुकाकर हाथ ऊपर करा दिए। फिर जब सारी लड़कियाँ कॉलेज ख़त्म होने के बाद हॉस्टल आ रही थी तो रोहित को देखकर हंस रही थी और रोहित रो रहा था। ये देखकर रिया को गुस्सा आया और उसने रोहित की पैंटी भी बाई फोर्स उतार दी। अब रोहित सबके सामने बिना कपड़ों के था, सारी लड़कियाँ देख रही थी। फिर फिर आफरीन ने एक स्टिक लिया और रोहित के बैक और थाइस पर मारने लगी। उन लड़कियों में सीमा थी जो बहुत अच्छी थी, रोहित कहते हैं। सीमा ने ये सब रोका, रोक दिया और कहा कि आगे से लड़कियों को परेशान मत करना, आजकल की लड़कियाँ बहुत स्ट्रांग हैं। उनके फिर उन लोगों ने रोहित को छोड़ दिया। रोहित आज भी पैंटी पहनता है। तो ये थी रोहित की पैंटी रैगिंग स्टोरी। आप सब कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको रोहित की पैंटी रैगिंग स्टोरी कैसी लगी और ये भी बताइएगा कि दोनों स्टोरीज में से कौन सी ज़्यादा फनी लगी। गाइज, आप सबके पास कोई भी स्टोरी हो तो आप हमें ईमेल और इंस्टाग्राम पे सेंड कर सकते हैं। और अब मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी में। Take care guys, thank you.